Hello guys, welcome again to my YouTube channel. My name is Manish Gupta and you're watching BSCG lectures. तो जैसे कि गाइस आप सभी को मालूम है BBYCT -131 आपका सब्जेक्ट कोड है, biodiversity, microbes, algae, fungi and archaeogonids आपके बुक का नाम है। और आज हम यूनिट 10 पढ़ने वाले हैं। यूनिट 10 में हम फंगाई के True fungi में मतलब True fungi के बारे में हम पढ़ने वाले हैं। पिछला यूनिट 9 जो था हमारा वो हमने फंगाई में आ, क्या कहते हैं इंट्रोडक्शन पढ़ा था जस्ट हमने। उसमें क्या था, फंगाई लाइक ऑर्गेनिज्म था जिसमें हमने कुछ करेक्टरिस्टिक फीचर्स एंड क्या कहते हैं सेल वॉल और क्या कहते हैं न्यूट्रिशन के बारे में हमने जाना था, है ना, स्लाइम माउल्ड्स थे ना, ट्रू स्लाइम माउल्ड्स वगैरह उन सब के बारे में जाना था। तो देखिए गाइज आज हमारा पार्ट 1 होने वाला है True fungi और आप सभी का एग्जाम क्लोज भी है दिसंबर वाले बच्चों के लिए ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। मैं थोड़ी जल्दी जल्दी कोशिश कर रहा हूँ आप सभी के लिए वीडियो अपलोड कर सकूँ। बाकी हमारी तरफ से आपका फंगाई तो मैं भी आ, आ, मैं कंप्लीट कर दूँ, लेकिन आर्कियोगोनिड्स आपका पूरा नहीं हो पाएगा। तो आपसे एक आग्रह है कि आप खुद से करने की कोशिश करिए, ठीक है। आप जो हो सके पढ़िए, नोट्स हो सके नोट्स पढ़िए। नोट्स भी मैं प्रोवाइड नहीं करा पा रहा हूँ क्योंकि बहुत ज़्यादा प्रेशर है मुझ पर, है ना। बट कोई बात नहीं, आप करिए। आपका एक बुक मैंने कंप्लीट कर दिया है, आप सेकंड बुक पे फोकस करिए, ज़्यादा कुछ है नहीं उसमें। उसमें आपको ब्रायोफाइटा, टेरिडोफाइटा एंड क्या है जिम्नोस्पर्म, एंजियोस्पर्म के बारे में पढ़ना है, है ना। तो ज़्यादा नहीं रहेगा। आप थोड़ा सा क्या है question answer previous year question paper solve करिए ताकि आपका क्या है थोड़ा सा ईजी हो सके। देन उसके बाद क्या है, for more updates you can subscribe our Telegram channel at the rate bio lecturer, ठीक है। लिंक इन डिस्क्रिप्शन, आप डिस्क्रिप्शन में जाइए और हमारे टेलीग्राम चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। देन उसके बाद हम आ जाते हैं टॉपिक पे। टॉपिक जो है हमारा क्या है आज, आज का जो टॉपिक है फंगई यानी True fungi के बारे में पढ़ने वाले हैं, जिसमें आपको क्या है True fungi के दर्शन होंगे। देन स्ट्रक्चर की बात कर लें तो इसमें आपको क्या-क्या पढ़ने को मिलेगा। सबसे पहले इंट्रोडक्शन हम करेंगे, देन उसके बाद क्या है जनरल कैरेक्टरिस्टिक किन किन के करने वाले, तो डिवीजन क्या है Chytridiomycota and division Zygomycota and division आपका एस्कोमाइकोटा, डिवीजन बेसिडियोमाइकोटा। ये आपके चार डिवीजन है। इन चारों डिवीजन का हम क्या है अध्ययन करेंगे, एनालिसिस करेंगे। देन उसके बाद role of crozier and clamp क्या होता है, क्रोजियर क्या होता है, क्लैम्प, उसके बारे में हम जानेंगे। एंड कनेक्शन इन डाइकैरियोट कैरियोटाइजेशन के बारे में हम थोड़ा सा समझेंगे। देन इकोलॉजी एंड सिग्निफिकेंस के बारे में भी समझेंगे, ठीक है। एंड उसके बाद लाइफ साइकिल्स जो डिफरेंट डिफरेंट टाइप ऑफ आपके क्या है फंगाई यानी Rhizopus, Penicillium, Alternaria, Puccinia and S ये क्या है एग्रिकस, ठीक है। इन सब के बारे में हम क्या है पढ़ेंगे। तो आई होप सो ये क्या है तीन पार्ट में आपका वीडियो आ सके। आ, बाकी मैं पूरी कोशिश करूंगा कि आपको कम से कम समय लेके आपको सारी चीज़ें बता सकूं, ठीक है। देन उसके बीच में आपके ऐसे क्यूज वगैरह वो भी हम साथ साथ सॉल्व करते चलेंगे। देन उसके बाद हम आ जाते हैं इंट्रोडक्शन पे। इंट्रोडक्शन स्टार्ट करने से पहले फटाफट जाइए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए, बेल आइकन बटन को प्रेस कर दीजिए और वीडियो अच्छा लगे तो लाइक भी जरूर कर दीजिएगा। तो देखिए गाइज हमने प्रीवियस यूनिट में हमने क्या पढ़ा था, तो देन जस्ट हमने morphology, ecology, reproduction, significance of fungi and specially the various kind of slime moulds के बारे में हमने पढ़ा था। और स्ट्रामेनोपाइल्स भूल गए क्या, स्ट्रामेनोपाइल्स के बारे में भी हमने पढ़ा था, ठीक है। हमने क्या है बेसिकली थ्री क्या है किंगडम में बांटा था, इसमें आपका क्या स्लाइम मोल्ड्स को अलग रखा था, स्ट्रामेनोपाइल्स को अलग रखा था एंड देन true fungi को हमने अलग रखा था पिछले यूनिट में, है ना। और उसके मॉर्फोलॉजी हो गया, इकोलॉजी हो गया, रिप्रोडक्शन में भी हमने vegetative reproduction, asexual reproduction and sexual reproduction के बारे में हमने पढ़ा था। देन देखिए क्या है यूनिट डिस्क्राइब जो करेगा ये हमारा, ये क्या है True fungi के बारे में बताएगा, यानी किंगडम फंगई में आपका जो True fungi है उसके बारे में हम जस्ट आज डिस्कस करने वाले हैं। इसमें से आपके कुछ आपके क्या है डिवीजन, जिसमें आपका कौन कौन सा है, तो काइट्रीडियोमाइकोटा हो गया, काइट्रीडियो ट्रीडियोमाइकोटा एंड देन उसके बाद हमारा क्या है जाइगोमाइकोटा हो गया, जाइगोमाइकोटा एंड देन उसके बाद आपका क्या हो गया, आ, क्या कहते हैं एस्कोमाइकोटा माइकोटा एंड बेसिडियोमाइकोटा के बारे में हम जस्ट स्टडी करेंगे। देखिए क्या है गाइज, इसमें हम क्या है, इसमें हम जनरल कैरेक्टरिस्टिक्स के बारे में सबसे पहले जानेंगे, देन उसके बाद क्या है उसके इकोलॉजी एंड सिग्निफिकेंस के बारे में जानेंगे, लाइफ साइकिल रिप्रेजेंटेटिव जेनरा जो भी आपके हैं वो सभी के बारे में हम पढ़ेंगे, और आपको क्या है मेंशन जेनरा हमें ऊपर में बता दिया गया था, तो उस हिसाब से हम चलने वाले हैं। देन आपको किसी भी चैप्टर से पढ़ने से पहले आप सभी को ऑब्जेक्टिव्स मालूम होना चाहिए कि देन हम इस चैप्टर को पढ़ने के बाद हमें क्या-क्या चीज़ मालूम चल जाएगा। तो देखिए क्या है, हम मोनोफाइलेटिक रिलेशनशिप के बारे में आ, समझ जाएंगे। मोनोफाइलेटिक, हाँ, जो True fungi है इसका कहने का मतलब है जो True fungi है सारे जो जितने भी हमारे डिवीजन है ये सारे एक ही आ, क्या कहते हैं एंसेस्टर को बिलोंग करते हैं। क्या करते हैं, एंसेस्टर को, एक ही पूर्वज को बिलोंग करते हैं, इसलिए इन्हें क्या कहा गया, True fungi कहा गया है ना, True fungi, True fungi इसलिए हमने इसे कहा है ना। बहुत से बच्चे कंफ्यूज होते हैं भाई True fungi क्या है, स्लाइम मोल्ड्स क्या है या स्ट्रामेनोपाइल्स क्या है। जस्ट आप ऐसे समझ लिए उन सब के क्या है वो पॉलीफाइलेटिक होते हैं, उनके एंसेस्टर का अलग अलग हो सकते हैं, लेकिन इसमें क्या है इनमें कॉमन एंसेस्टर होता है, इसलिए ये क्या कहलाते हैं, ये आपके True fungi कहलाते हैं। देन उसके बाद ऑर्गेनिज्म जो डिस्क्राइब किया गया है उसे True fungi कहते हैं। देन उसके बाद हम डिविजन्स पढ़ेंगे True fungi के और जनरल कैरेक्टरिस्टिक्स के बारे में भी जानेंगे एंड अप्रिसिएट करेंगे द इकोलॉजी इंपॉर्टेंस ऑफ क्या कहते हैं true fungi, highlight the significance of true fungi and industry the human welfare, ठीक है। जो भी आपका इकोलॉजिकल इंपॉर्टेंस है उसके बारे में पढ़ेंगे True fungi के एंड हाईलाइट करेंगे उनके सिग्निफिकेंस को, जो True fungi जो हमारे इंडस्ट्री और ह्यूमन वेलफेयर यानी आ, क्या कहते हैं मानव जाति के लिए इस्तेमाल किया जाता है। देन उसके बाद देखिए क्या है आपका लाइफ साइकिल जो है Rhizopus, Penicillium, Alternaria, Puccinia and Agaricus के बारे में हम जानेंगे थोड़ा बहुत। देन उसके बाद देखिए क्या है आपका जनरल कैरेक्टरिस्टिक्स पे हम आ जाते हैं। आप सभी को मालूम होगा हाइफा का मतलब क्या होता है, वेब होता है, जस्ट इस तरीके का ना वेब होता है ना। तो the unit of structure of most fungi are tubular filament, ठीक है, जस्ट ये ट्यूबुलर फिलामेंट जो होता है यही आपका यूनिट स्ट्रक्चर होता है किसका, फंगाई का, या मैं कहूँ माइसीलियम का, ठीक है।
याद रखिएगा, ये तो मैंने वैसे ही बता रखा है। तो देखिए जनरल कैरेक्टरिस्टिक फीचर पे आ जाते हैं। एक और चीज लिखा है यहाँ पे माइसीलियम। माइसीलियम को कहा, क्या कहा गया है, तो माइसीलियम्स को कहा है ग्रीक वर्ड में उसको कहते हैं माइक्स कहते हैं। क्या कहते हैं, माइक्स। माइक्स का मतलब होता है मशरूम या फिर FUNGUS होता है। Mass of hypha constituting the body of a fungus, ठीक है। मास ऑफ जो हाइफा जो होता है, ये क्या है, प्लूरल हाइफा, तो ये क्या है, एक तरीके से कंसिस्ट करता है बॉडी का, वो आपका FUNGUS का, वही आपका माइसीलियम कहलाता है, मल्टीपल हाइफास जो होते हैं। देन उसके बाद देखिए क्या है, हम True fungi की बात करें तो देखिए इसमें आपके कौन कौन से आ गए, तो काइट्रीडियोमाइकोटा, जाइगोमाइकोटा, एस्कोमाइकोटा एंड बेसिडियोमाइकोटा। इनको आप क्या है दिमाग में रट लीजिए, याद कर लीजिए, जो हो सकता है आप कर लीजिए, ठीक है। पेपर में आएगा तो आप सभी को दिक्कत नहीं होनी चाहिए। देन उसके बाद क्या है, sum of the characteristic character shared by the divisions are, ये सारे जो आपके कॉमन एंसेस्टर को जो बिलोंग करते हैं, ये जो True fungi है, ये क्या है आपके इनमें जो करेक्टर शेयर करते हैं उसके बारे में हम जानेंगे आपस में। तो ये देखिए क्या है, मेजॉरिटी जो है, मेजॉरिटी ऑफ दिस फंगाई जो है इसमें माइसीलियल एंड ऑफन जो ब्रांच जो है the mycelium could be with और विदाउट सेप्टा, ठीक है। उसमें सेप्टा प्रेजेंट भी होगा, सेप्टा नहीं भी होगा, ये चीज हम जानते हैं। सेप्टा क्या होता है, जस्ट अ बाउंड्री वॉल होता है ना, बाउंड्री वॉल, बाउंड्री वॉल होता है जस्ट। तो देन उसके बाद देखिए क्या है, सेल वॉल जो हो गया आपका हाइफल सेल, अ, क्या कहते हैं, hyphal cell, uh, cell wall of the hyphal cells are made up of primarily the chitin and glucan, ठीक है। सेल वॉल जो होता है हाइफल सेल का, ये जो हाइफल सेल का जो सेल वॉल होता है वो किससे बना होता है गाइस, तो काइटिन एंड ग्लूकन का बना होता है। आज मैंने सवाल पूछा भी था आप लोगों से, अ, मैंने एक पोस्ट करा था, उसमें मैंने पूछा था कि भाई सेल वॉल जो है हाइफल सेल का किस चीज़ से बना होता है, तो सिंपली वो काइटिन और ग्लूकन से बना होता है। अभी तक मैं भी बहुत से बच्चों ने नहीं दिया जवाब। तो ये जो आपके जितने भी क्वेश्चंस मैं आपको पोस्ट करता हूँ ना, तो वो सारे इंपॉर्टेंट होते हैं, आप उन्हें क्या है अटेम्प्ट किया करिए, है ना, आप वो वोटिंग करा करिए, देन आपको क्या है एक तरीके से आपको छोटे मोटे क्वेश्चंस जो है एग्जाम में आ सकते हैं, वो आपका क्लियर हो जाएगा, ठीक है। देन बात करें स्टोरेज जो है वो किस तरीके से होता है इसमें, तो मटेरियल जो होता है उसमें, अ, ग्लाइकोजन होता है जस्ट, यानी स्टोरेज रिजर्व फूड मटेरियल जो होता है किसके अंदर, आपके, अ, फंगई के अंदर, वो जस्ट क्या होता है, ग्लाइकोजन होता है। देन उसके बाद हम बात करें extend, except the some stages in the life cycle of chytrids, motility जो है क्या होता है एब्सेंट होता है, यानी जो काइट्रेट्स होता है एक ऐसा स्टेज, स्टेट आता है, एक ऐसा स्टेज आता है उसके लाइफ साइकिल में जिसमें उसमें मोबिलिटी नहीं हो पाती, मोशन नहीं हो पाता है, मतलब मोबिलिटी क्या होती है एब्सेंट होती है। जानेंगे हम उसके बारे में भी। देन उसके बाद देखिए क्या असेक्सुअल रिप्रोडक्शन जो है, अ, सिंपली क्या है, बडिंग हो गया, फ्रेगमेंटेशन हो गया एंड स्पोरेंजियोस्पोर्स या फिर कॉनिडिया के थ्रू आपका क्या होता है असेक्सुअली रिप्रोड्यूस करता है। देन उसके बाद हम सेक्सुअल रिप्रोडक्शन की बात करें तो उसमें जाइगोस्पोर का फॉर्मेशन होता है, एस्कोस्कोर, एक्स, सॉरी, एस्कोस्पोर्स का फॉर्मेशन होता है एंड बेसिडियोस्पोर का फॉर्मेशन होता है। हम जानेंगे कि जाइगोस्पोर का कैसे होता है, एस्कोस्पोर्स का कैसे फॉर्मेशन होता है या फिर बेसिडियोस्पोर का कैसे फॉर्मेशन होता है और किसमें होता है, ये भी हम जानने की कोशिश करेंगे। देन उसके बाद देखिए आप presence of only large relatively densely distributed macro secretory vesicle and apical region of the hypha. इसमें क्या है कि ओनली लार्ज रिलेटिवली डेंसली जो आपके क्या है मैक्रो सेक्रेटरी वेसिकल्स जो होते हैं, ये जो गोले गोले से आपको हाइफा के अंदर इस तरीके से मौजूद मिलेंगे और एक जगह पे क्या होंगे, डेंस होंगे। किस रीजन पे? तो जस्ट ये एपिकल पार्ट होता है ना, anterior part of apical, anterior part of hypha, तो ये आपका क्या कहलाएगा, ये एपिकल कहलाएगा। इस एपिकल के पास आपका क्या होगा, वेसिकल्स प्रेजेंट होंगे। ये वेसिकल्स जो छोटे छोटे गोले हैं ये आपके क्या कहलाएंगे, वेसिकल्स कहलाएंगे, ठीक है। वेसिकल्स का काम क्या होता है, क्या होता है हम जानेंगे। देन देखिए क्या है, ये जो apical region of hypha prominent in आ, क्या कहते हैं काइट्रीडियोमाइकोटा, इसमें आपका क्या है प्रोमिनेंट होता है काइट्रीडियोमाइकोटा में और जाइगोमाइकोटा में, याद रखिएगा इन दोनों में ही आपके ज़्यादातर मिलते हैं। एंड बात करें हाइफल टिप्स की, तो member of Oomycota they are loosely disperse. उसमें क्या होता है, ऊमाइकोटा में भी प्रेजेंट होता है, लेकिन वो कैसे होता है, लूजली डिस्पर्स होता है, यानी इस तरीके से, इस तरीके से दूर दूर पे, दूर दूर पे आपको क्या है ये वेसिकल्स आपको प्रेजेंट मिलेंगे। किसमें, तो हाइफा में, हाइफा में, ठीक है। जस्ट इसका जो मॉलिक्यूल्स होता है ना, मॉलिक्यूल्स वगैरह पहुंचाने का काम, प्रोटीन हो गया, क्या कहते हैं विटामिन हो गया, ये सारी चीजें पहुंचाने का काम होता है। खैर देखते हैं अभी स्मॉलर माइक्रो वेसिकल्स जो हैं आपको, जो छोटे माइक्रो वेसिकल्स हैं वो क्या है, in addition the large micro macro vesicle are also present in the hyphal tips of the Ascomycota and Basidiomycota. Smaller micro vesicles जो हैं वो क्या है, एक तरीके से addition to the large micro vesicles are also present होते हैं उसके हाइफल टिप में। और जस्ट वो मेंबर हो गया ना एस्कोमाइकोटा एंड बेसिडियोमाइकोटा, इनमें आपको मिल जाएंगे। The combination of smaller and larger vesicle of the tip of the hypha, देखिए यहाँ पे स्मॉलर एंड लार्जर वेसिकल जो प्रेजेंट है उसको हम क्या कहते हैं, हम उसको कलेक्टिवली कहते हैं स्पाइट, क्या है, सॉरी स्पिटजन कॉर्पर। क्या है, स्पिटजन कॉर्पर कहते हैं इसको। क्या कहते हैं, स्पिटजन कॉर्पर। इनका जो यहाँ पे आपको कलेक्टिवली यहाँ पे स्मॉल एंड लार्ज यानी माइक्रो एंड मैक्रो वेसिकल जो प्रेजेंट है वो उसको हम क्या कहेंगे, स्पिटजन कॉर्पर कहते हैं, ठीक है। स्पिटजन कॉर्पर जो है, स्पिटजन कॉर्पर जो है वो एब्सेंट होता है किसमें, fungal tips of membrane of Chytridiomycota में। याद रखिएगा ये काइट्रीडियोमाइकोटा में नहीं होता और जाइगोमाइकोटा में नहीं होता। किसमें होता है, तो एस्कोमाइकोटा और बेसिडियोमाइकोटा में होता है। ये देखिए यहाँ पे डायग्रामेटिक रिप्रेजेंटेशन है, इससे हम समझ सकते हैं। देखिए 10.1 क्या कह रहा है, diagrammatic representation of the arrangement of vesicles in growing hyphal tips of true fungi. True fungi के जो हाइफल टिप्स हैं, है ना, एपिकल है, उस पे आपको क्या है, यहाँ पे आपको यहाँ पे बहुत सारे क्या है वेसिकल्स प्रेजेंट मिलेंगे। ये क्या है, secretory vesicles are visible in all hypha tips but smaller vesicles. ये क्या होता है, जो सेक्रेटरी वेसिकल्स जो हैं, ये जो सेक्रेट करते हैं ना डिफरेंट डिफरेंट मॉलिक्यूल्स को, तो ये क्या है, ये विजिबल होते हैं इन ऑल हाइफा, सभी हाइफा के टिप पे, इस तरीके से टिप पे विजिबल होते हैं। और ये स्मॉलर वेसिकल क्या कहलाते हैं, ये काइटोसोम्स कहलाते हैं। क्या है, काइटोसोम्स कहलाते हैं, याद रखिएगा। स्मॉलर जो वेसिकल्स होते हैं वो काइटोसोम्स कहलाते हैं। Are prominent only Ascomycota and Basidiomycota, contributing to spitzo स्पिट्जन कॉर्पर वेसिकल क्लस्टर, ठीक है। जस्ट ये आपका क्या है, स्पिट्जन कॉर्पर वेसिकल का क्लस्टर यहीं पे आपको मिलेगा, ठीक है। किसमें मिलेगा, तो एस्कोमाइकोटा एंड बेसिडियोमाइकोटा में ही आपको इस तरीके से इनका कलेक्टिवली प्रेजेंस मिलेगा। देन उसके बाद loosely dispersed and larger vesicle are prominent in hyphal tips of Oomycota. ये आपका ए वाला जो रीजन है, ये जस्ट ये आपके ओमाइकोटा हो गया, ये ओमाइकोटा में ये मिलेगा वेसिकल इस तरीके से क्या है, लूजली डिस्पर्स, मतलब लूजली क्या होगा, दूर दूर क्या है, फैला हुआ होगा, लार्ज वेसिकल्स होंगे ये। ये कैसे वेसिकल, तो लार्ज वेसिकल है और जस्ट ये दूर दूर फैला हुआ है, ठीक है। वेसिकल्स इसका मैंने बता ही दिया आपको, ये किसमें मिलेगा, तो एस्कोमाइकोटा में, माइकोटा एंड बेसिडियोमाइकोटा में, ठीक है। तो देन उसके बाद क्या है, and relatively densely present in larger vesicle are characteristic of Zygomycota hyphal tips. यहाँ पे आप देखेंगे रिलेटिवली क्या है, इनमें जो सबसे ऊपर जो ये टिप है, टिप में आपको क्या है, ये लार्जर वेसिकल्स बिल्कुल एकदम डेंसली अरेंज मिलेंगे, देखिए चिपके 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 मिलेंगे। ये किसमें मिलेगा आपका, तो याद रखिएगा जाइगोमाइकोटा में। किसमें, जाइगोमाइकोटा में आपको ये प्रेजेंट मिलेगा, ठीक है। देन उसके बाद हम सेलिएंट फीचर्स की बात करेंगे और four division are summarised below. यहाँ पे चारों डिवीजन जो हैं उसके बारे में हम पढ़ेंगे। तो सबसे पहले हम डिवीजन काइट्रिडियोमाइकोटा के बारे में हम स्टडी करने जा रहे हैं। तो देखिए क्या है, ये जो मेंबर है, है इसको हम कलेक्टिवली क्या कहते हैं, हम इसको कलेक्टिवली काइट्रिड्स कहते हैं। इसके अंदर जो मेंबर्स प्रेजेंट होते हैं, यानी जो भी इसमें ऑर्गेनिज्म है, है ना, आ, या मैं बोलूँ प्लांट है, प्लांट नहीं कहेंगे, जस्ट फंगाई है, उसको हम क्या कहेंगे, कलेक्टिवली हम काइट्रिड्स कहेंगे, ठीक है, चाहे कोई सा भी इसका एग्जांपल हो। देन देखिए क्या है, they are extremely small in size and can be detected by microscopic examination of cell. हम इसको क्या है, ये एक बहुत ही ज़्यादा छोटा होता है, बहुत ही ज़्यादा छोटा है ना, ये बहुत ज़्यादा छोटा होने के कारण हम इसे किस तरीके से एग्जामिन कर पाते हैं, तो माइक्रोस्कोपिक एग्जामिनेशन हम कर पाते हैं इसके सेल का। इसमें टिश्यूज देखेंगे आप तो कॉलोनाइज दिखेगा इनमें, है ना। इसमें जो थैलस का जो स्ट्रक्चर होता है वो किस तरीके से दिखता है आपको, तो कंसीडरेबल वेरिएशन इसमें क्या है, काफ़ी ज़्यादा आपको वेरिएशन देखने को मिलेगा। एंड सिंपलेस्ट फॉर्म की बात करें तो वो कैसा होता है, एंडो बायोटिक होता है। एंडोबायोटिक क्या होता है, सिंपलेस्ट फॉर्म एंडोबायोटिक, तो देखो क्या होता है, एंडोबायोटिक सिंपली आपका living entirely within the cell of their host, वो जो वैसा आपका ऑर्गेनिज्म या वैसा आपका क्या कहते हैं फंगाई जो कि क्या है, आपके जो होस्ट है, होस्ट के टिश्यू के अंदर प्रेजेंट होता है, होस्ट के टिश्यू के अंदर प्रेजेंट होता है, तो होस्ट टिश्यू के अंदर ये प्रेजेंट होता है, इसलिए इसको क्या कहते हैं, एंडोबायोटिक कहते हैं। क्या कहते हैं, एंडोबायोटिक कहते हैं। देन उसके बाद देखिए क्या, other the ebiotic epibiotic that is living on the surface of the host. Epibiotic क्या होते हैं, जस्ट वो सरफेस पे रहते हैं। होस्ट, ये मान लीजिए होस्ट का सरफेस है और इस होस्ट के सरफेस पे ये प्रेजेंट होते हैं, तो इसको कहते हैं एपीबायोटिक कहते हैं। क्या कहते हैं, एपीबायोटिक कहते हैं। समझ में आ गया, एंडोबायोटिक और एपीबायोटिक। एंडो मतलब अंदर की तरफ, अंदर सेल के अंदर, और ये क्या है सेल के ऊपर रहते हैं एपीबायोटिक, ठीक है, बाहर की तरफ। तो देन उसके बाद क्या है आपका, ये कैसा होता है होस्ट और क्या है डेड ऑर्गेनिक मैटर पे भी ये रहते हैं। डेड ऑर्गेनिक मैटर यानी कोई भी सड़ा गला पदार्थ है, है ना, डेड डिकेइंग मटेरियल है, उस पर वो जाके वो क्या है सिंपली वो रह सकते हैं। देन उसके बाद एपीबायोटिक की बात करें हम, तो ये क्या है फॉर्म करते हैं, produce short delicate, short delicate और क्या है नीचे rhizoids for the absorption of nutrients, यानी वो राइजॉइड्स का फॉर्मेशन करते हैं। राइजॉइड्स क्या होता है, राइजॉइड्स जस्ट ये रूट लाइक स्ट्रक्चर होता है, रूट लाइक स्ट्रक्चर, ठीक है, रूट लाइक स्ट्रक्चर। देन ऊपर हम देखेंगे यहाँ पे, यहाँ पे बहुत सारा पिक्चर बना पड़ा है, यहाँ पे आपको समझ में आएगा और भी अच्छे से। तो ये देखिए आपको यहाँ पे जो रूट लाइक स्ट्रक्चर, जो राइजॉइड्स की बात की जा रही थी, तो ये आपको इस तरीके से इसमें मिलेगा। बी वाला हम देखते हैं, यहाँ पे होलोकार्पिक, ये देखिए ये जो आपका है ये क्या है आपका, ये होलोकार्पिक है। ये क्या है, होलोकार्पिक है। होलोकार्पिक का मतलब क्या होता है, ये पूरा ही जो आपका सेल होगा वो जस्ट वो सेक्सुअली रिप्रोड्यूस करेगा। सेक्सुअली या असेक्सुअली, हाँ बताइए, सेक्सुअली या असेक्सुअली रिप्रोड्यूस करेगा। यहाँ पे लिखा भी होगा, यहाँ पे लिखा होगा ना होलोकार्पिक। हम्म, कहाँ गया, कहाँ गया, कहाँ गया, कहाँ गया, कहाँ गया, चलो कोई नहीं, अभी यहाँ पे नहीं है, मैं उसको डिफाइन करूंगा। अभी अभी हमने पढ़ा भी था होलोकार्पिक और वो क्या कहते हैं। तो देखिए क्या होता है, ये जस्ट आपका, फिर उसके बाद यहाँ पे आपको यहाँ पे जूस स्पोर्स देखने को मिलेगा। यहाँ पे जूस स्पोर्स क्या होते हैं, जस्ट मोटाइल स्पोर होते हैं। इसमें से ये मोटाइल स्पोर क्या होते हैं, ये बाहर निकल के thallus converted into zoosporangium. हाँ ये देखिए, ये जो थैलस है आपका, ये क्या है, जूस स्पोरेंजियम में कन्वर्ट हो जाता है। इसमें से जैसे ही ब्रस्ट करता है तो देन इसमें से आपके जूस स्पोर्स बाहर आ जाते हैं। समझ में आ रहा है आपको? तो आपका दो चीज होता है, एक यूकार्पिक होता है और आपका क्या होता है, हेलोकार्पिक होता है। क्या होता है, होलोकार्पिक, सॉरी, अरे यार होलोकार्पिक होता है। तो देखिए क्या है, आ, अगर मैं बात करूं यूकार्पिक या होलोकार्पिक की, तो होलोकार्पिक आपका कैसा होता है, होलोकार्पिक आपका होता है, हाँ होलोकार्पिक वैसा होता है जैसे कि उसमें क्या होता है, एक या फिर एक से अधिक रिप्रोडक्टिव ऑर्गन है। ये सारे क्या हैं, ये सारे आपके रिप्रोडक्टिव ऑर्गन है, ठीक है। ये कई सारे आपको इसमें रिप्रोडक्टिव ऑर्गन मिल जाएंगे। और आपका यूकार्पिक क्या होता है, सिर्फ एक ही पोर्शन में उसका क्या होता है, रिप्रोडक्टिव ऑर्गन उसमें फॉर्मेशन होता है एक ही पोर्शन में। तो यहाँ पे देख सकते हैं यूकार्पिक मोनोसेंट्रिक आपका कौन सा ये वाला मिलेगा, ये थैलस आपको इस तरीके का मिलेगा, होस्ट सेल कुछ इस टाइप का होता है, एंड देन उसमें से राइजोइड्स जो है इस तरीके से आपको यहाँ पे फैला हुआ दिख जाएगा, just root like structure. Then उसके बाद क्या है आपका यूकार्पिक मोनोसेंट्रिक और एपिबायोटिक कहा गया है इसे। तो ये क्या होता है, जस्ट ये सेल के मतलब होस्ट के ऊपर होता है, एपिबायोटिक है ना, तो होस्ट के ऊपर होता है। यूकार्पिक है यानी इसमें एक ही जगह पे क्या होता है, रिप्रोडक्टिव सेल का फॉर्मेशन होता है या रिप्रोडक्टिव स्ट्रक्चर का फॉर्मेशन होता है। तो यहाँ पे आप राइजोइड्स देख सकते हैं, वेजिटेटिव पार्ट, ये रहा होस्ट सेल, होस्ट सेल के ऊपर लाई करते हैं ना, एपिबायोटिक है, ठीक है। एंडोबायोटिक होता है तो सेल के अंदर। देन उसके बाद देखिए ये यूकार्पिक पॉलीसेंट्रिक है। पॉलीसेंट्रिक क्या होता है, यूकार्पिक तो जानते ही हैं आप। पॉलीसेंट्रिक में आप देख सकते हैं कि यहाँ पे क्या है, कई जगह से ये क्या है, इसमें आपका क्या है इस तरीके का, आ, इसे क्या कहते हैं, एग्जिट पेपिला कहते हैं। हाँ ये देखिए ये इस तरीके का स्पोंजियम है, ये इसका फॉर्मेशन होता है, एपिबायोटिक पॉलीसेंट्रिक है ना, कई जगह से। और इसमें से कई जगह से आपके क्या है जूस पोर्स रिलीज होते हैं, इसमें से जूस पोर अलग से रिलीज होगा, इसमें से जूस पोर अलग से रिलीज होगा। ये स्वेलन सेल है, स्वेलन सेल यही फूल के देन कुछ इस तरीके का स्ट्रक्चर बन जाता है, ये बर्ड लाइक स्ट्रक्चर बन जाता है ना। आ, तो देन इसके बाद देख सकते हैं मोनोसेंट्रिक यहाँ पे सिर्फ एक जगह से होता है और पॉलीसेंट्रिक कई जगह से इसमें फॉर्मेशन आपको देखने को मिलेगा। ये क्या है, ये राइजोमी सीलियम है, ठीक है। तो देन उसके बाद देखिए आप, उसके बाद क्या है, असेक्सुअल रिप्रोडक्शन जो है is by means of zoospore. Simply वो क्या है, असेक्सुअल रिप्रोडक्शन आपका जूस्पोर से या फिर एप्लेनोस्पोर से होता है। जूस्पोर जो है possess posteriorly placed V plus type of flagellum, उसके ऊपर क्या है V plus type of flagella होता है, सिंपली कुछ इस तरीके का है ना। एंड देन उसका क्या है, sexually reproduction takes place by the variety of method. और उसमें जो सेक्सुअल रिप्रोडक्शन होता है उसमें वैरायटी ऑफ आपको मेथड्स मिल जाएगा, जैसे कि आपका क्या है पैलेनोगैमेटिक कॉपुलेशन है ना, गैमेटेंजियल कॉपुलेशन, ये सारी चीजें हमने पढ़ी थी, प्लानोगैमेटिक कॉपुलेशन या फिर गैमेटेंजियल कॉपुलेशन है ना, या फिर सोमेटोगैमी, हमने ये सब पढ़ी थी। Some common chytrids are Olpidium and ये क्या है सिनकाइट्रियम एंड काइट्रियोमाइसिस, ठीक है। ये सारी चीजें मैंने पढ़ा रखा है, तो ये आप चीज देख लेना। देन एग्जांपल आप देख लीजिए काइट्रिड्स के इनमें आपके होते हैं। देन उसके बाद हम आ जाते हैं डिवीजन जाइगोमाइकोटा में। इसमें जो आपके फंगई होते हैं ये कैसे होते हैं, कोएनोसाइटिक होते हैं। क्या होते हैं गाइस, कोएनोसाइटिक। तो जस्ट कोएनोसाइटिक क्या होता है तो ये जानना भी जरूरी है ना। तो कोएनोसाइटिक की बात करें हम तो ये देखिए यहाँ पे जो आपका ये क्या कहते हैं, ये क्या हो गया फर्दर, हाँ ये जो कोएनोसाइटिक का मतलब होता है जैसे कि एक पार्ट छोड़ के दूसरा पार्ट जो हो ना इस तरीके से, है ना, ऐसा समझ लीजिए। तो ये क्या होता है, असेप्टेट माइसीलिया होता है, माइसीलिया जो इसमें प्रेजेंट होता है, है? और कैसा होता है, असेप्टेट होता है। कैसा होता है, असेप्टेट, यानी इसमें सेप्टम नहीं होते। तो फंगी कैसा पोजेस करता है ये, Zygomycota coenocytic aseptate mycelia. The cell organelles within the hypha exhibit graded distribution. बात करें हम इसमें जो सेल ऑर्गेनेल्स है किसके अंदर, हाइफा के अंदर, ये जो हाइफा है, हाइफा के अंदर आपको कई सारे सेल ऑर्गन मिल जाएंगे, ऑर्गेनेल्स मिल जाएंगे। तो इसमें किस तरीके का होगा, तो देखिए क्या है, डिस्टल रीजन की बात करें हम, in rich in endoplasmic reticulum. Distal region में आपको क्या है, डिस्टल रीजन में आपको मिल जाएगा एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम मिल जाएगा। एंड उसके बाद आपका क्या है, माइटोकॉन्ड्रिया जो है suggesting intense biosynthetic synthetic activity and energy generation, ठीक है। वो जस्ट उसमें जो भी है उसमें क्या होता है, बायोसिंथेटिक एक्टिविटी होती है, उसमें आपका क्या होता है, एनर्जी जनरेशन का काम करता है माइटोकॉन्ड्रिया, है ना, आप सभी को मालूम ही होगा, power house of cell. Then उसके बाद क्या है, न्यूक्लियाई जो है ऑब्जर्व होता है बिलो ऑफ दिस क्या है जोन, इस जोन में आपका न्यूक्लियाई जो है सबसे आपको नीचे देखने को मिलेगा। देन उसके बाद आपका मेजर पोर्शन ऑफ हाइफा जो है वो किस तरीके के दिखेगा, empty is actually filled with large vacuole, ठीक है, एम्प्टी होगा क्योंकि उसमें क्या होगा, लार्ज आपको वैक्यूल्स मिल जाएगा। Asexual reproduction takes place usually sporangiospore and aplanospore. ये क्या है, स्पोरेंजियोस्पोर्स और एप्लेनोस्पोर्स के ही थ्रू इसमें क्या होता है, रिप्रोडक्शन असेक्सुअली प्लेस्ड करता है, ठीक है। यहाँ स्पोरेंजियोस्पोर देख रहे होंगे, इस तरीके से ये राइजोइड्स है, ये स्पोरेंजियोफोर्स है, कुछ इस तरीके से एप्लेनोस्पोर्स के अंदर होता है ना, एप्लेनोस्पोर स्पोरेंजियम या फिर स्पंज, एप्लेनोस्पोर क्या होता है, नॉन मोटाइल स्पोर होता है, क्या होता है, नॉन मोटाइल होता है ये, याद रखिएगा, नॉन मोटाइल स्पोर होता है ये। देन उसके बाद देखिए क्या है इसमें, सेक्सुअल रिप्रोडक्शन जो है उसमें क्या होता है, फ्यूमे, फ्यूजन ऑफ गैमेटेंजिया, यानी उसमें गैमेटेंजिया का फॉर्मेशन होता है। एंड देन जब उसमें फ्यूजन होता है तो देन उसमें क्या है, resulting the formation of zygosporangium, यानी जाइगोस्पोरेंजिया या फिर जाइगोस्पोरेंजियम का फॉर्मेशन आपको देखने को मिलता है। जाइगोस्पोर्म स्पोर जस्ट क्या कह सकते हैं, जाइगोट भी कह सकते हैं ना, जाइगोट। इसमें डिफरेंट न्यूक्लाई जो है आपस में फ्यूज होने के बाद इस तरीके से स्ट्रक्चर जो बनाती है, इसको हम क्या कहेंगे, जाइगोस्पोर कहेंगे या फिर जाइगोस्पोरेंजियम, अ, मतलब जाइगोस्पोरेंजियम में आपके जाइगोस्पोर होंगे ना, तो जाइगोस्पोर कहेंगे इसको हम। देखिए फिर उसके बाद क्या है, formed within the zygosporangium. Zygosporangium में आपके क्या होंगे, जाइगोस्पोर फॉर्म्ड होंगे। एंड उसके बाद ये complete septum delimits the reproductive, अ, क्या कहते हैं, स्ट्रक्चर। क्या है, एक कंप्लीट क्या हो जाएगा, एक सेप्टम बन जाएगा जो कि डीलिमिट कर देगा एक तरीके से। यहाँ पे जब फॉर्मेशन हो जाएगा जाइगोस्पोर का तो आगे क्या है, डिलिमिट कर देगा रिप्रोडक्टिव स्ट्रक्चर को, यानी रोक देगा। And such as the sporangium और gametangium form the somatic aseptate mycelium. इसमें क्या है, कंप्लीट सेप्टम जब डिलिमिट कर देगा रिप्रोडक्टिव स्ट्रक्चर को, तो ये जो स्पोरेंजियम है और गैमेटेंजियम है वो क्या है, एक सोमेटिक असेप्टेट माइसीलियम बना लेंगे। क्या मतलब, हाँ, फ्रॉम दी, आ, क्या कहते हैं, सोमेटिक असेप्टेट माइसीलियम में होगा ये। तो देन देखिए क्या है, आ, उसके बाद देखिए you would study in the cycle of representative genus, यानी राइजोपस में जब हम पढ़ेंगे, राइजोपस जब हम पढ़ेंगे तो इसमें आपको क्या है, बारीकी से आप, बारीक से आपको जाने को मिलेगा। देखिए फिर उसके बाद आ जाता है आपका डिवीजन एस्कोमाइकोटा। एस्कोमाइटो माइकोटा की बात करें, इसमें जो फंगई है वो कैसा होता है, could be unicellular possesses septate, यानी इसमें क्या है, सेप्टेट मौजूद होता है और कैसा होता है, यूनिसेलर होता है, ब्रांच्ड माइसीलियम होता है, प्लूरल माइसीलिया। एंड, uh, बात करें इसमें कैसा है, septum is incomplete with the prominent central pore. इसमें जो सेप्टम होता है वो कैसा होता है गाइज, इनकम्प्लीट होता है, क्योंकि इसमें एक क्या होता है, एक, अ, क्या है, सेंट्रल पोल होता है, जिसे हम क्या कहते हैं, large enough to permit all protoplasmic content including nuclei to pass across the adjacent hyphal cell. मतलब एक तरह का ऐसा सेंट्रल पोर होता है, यहाँ पे सेंटर में पोर होता है एक छोटा सा, अ, वो क्या करता है, जस्ट वो परमिट देता है, अ, प्रोटोप्लाज्म को, है ना, उसके प्रोटोप्लाज्म के जो भी कंटेंट होते हैं ना, जस्ट इससे क्या है, इस सेप्टम से यहाँ पोर क्या करता है, परमिट करता है, एंड वो क्या है, अक्रॉस इसके क्या है, पास कर सकता है, ये, अ, हाइफल सेल के है ना, एक सेल, एक सेल से दूसरे सेल में वो क्या है, पास कर सकता है, ठीक है। The development of pore is centripetal development जो पोर का होता है वो कैसा होता है, सेंट्रीपिटल होता है, यानी सेंटर की तरफ होता है। क्या होता है, सेंटर की तरफ होता है, that is from the peripherally to the centre. And then देखिए क्या, स्पेशलाइज्ड वॉरिन बॉडीज। वॉरिन बॉडीज क्या होता है, तो जस्ट ये वॉरिन बॉडीज जस्ट आपका क्या है, इस तरीके से अगर मैं बताऊं, ये सेप्टा है, सॉरी सेप्टा कह रहा, हाइफा है, हाइफा है, हाइफा, और इसमें आपका सेप्टा है। यहाँ पे सेप्टा के पास एक इस टाइप का स्ट्रक्चर होता है जिसे हम क्या कहते हैं, वॉरिन कहते हैं। क्या कहते हैं, वॉरिन, वॉरिन या फिर वॉरिन, हाँ वॉरिन कहते हैं, वॉरिन बॉडी। ये वॉरिन बॉडी क्या करता है, जस्ट इसमें क्या करता है, जो सेप्टल पोर्स हैं या, या इस तरीके का जो सेप्टल पोर होता है, अगर मान लीजिए बाय द वे ये डैमेज हो जाता है तो जस्ट इसको क्या करता है, कोर क्योर करने का या फिर एक तरीके से रिपेयर करने का काम करता है। किसे, सेप्टल पोर को क्या करता है, सेप्टल पोर या फिर सेंट्रल पोर को क्या करता है, सेंट्रल पोर या फिर सेप्टल पोर को क्या करता है, रिपेयर करने का काम करता है। हाइफल सेल जो होते हैं वो कैसे होते हैं, मल्टी न्यूक्लिएटेड होते हैं। Asexual reproduction is by means of, asexual reproduction कैसे होता है इसमें, तो कॉनिडिया के फॉर्म में होता है, कॉनिडिया है ना। एंड, uh, ड्यूरिंग, uh, सेक्सुअल रिप्रोडक्शन किस, कैसे होता है, तो एस्कोस्पोर का फॉर्मेशन होता है within the sac like structure, जिसको क्या कहते हैं, एस्कस कहते हैं, एस्कस या फिर प्लूरल में एस्की कहते हैं, एस्की। A dikaryotic stage of the life cycle and the plankton, plankton mic, ये क्या है, ये प्लैंकटन, प्लैंकटन काइमेटोस structure and associated with sexual reproduction. इसमें एक स्ट्रक्चर बनता है ये प्लैंकटन प्लेक्टेम काइमेटोवा स्ट्रक्चर जो है वो बनता है एंड then sexual reproduction का फॉर्मेशन होता है। देन उसके बाद देखिए representative life cycle of two genera Penicillium and and ये क्या है Alternaria Alternaria are describe later sub exam section. इसमें आपको 10.4.2 और 10.4.3 में आपको देखने को मिलेगा। Large number of Ascomycota associated with crozier. Crozier क्या होता है गाइस? तो क्रोजियर जस्ट इस तरीके का हुक लाइक स्ट्रक्चर का फॉर्मेशन होता है, किसमें? हाइफा में। ये चीज हम आगे देखेंगे, ठीक है। ज्यादा हम इसके बारे में डीप अभी नहीं जाएँगे क्योंकि अभी हमें आगे इस चीजों को देखना है, समझना है। तो जस्ट अभी हम क्या थ्योरी को पढ़ते हैं, देन उसके बाद हम आगे समझेंगे। तो एस्कस का इस तरीके से डेवलपमेंट होता है। Exhibit in some representative genera is a kind of fruiting bodies. Some prominent Ascomycota include Penicillium, Aspergillus, Saccharomyces and क्या है Claviceps में प्रेजेंट होता है। तो ये कुछ प्रकार हैं, जेनरा हैं फ्रूटिंग बॉडीज के, जो कि आपके क्या है उसमें आपका ये सम प्रोमिनेंट एस्कोमाइकोटा, एस्कोमाइकोटा का एग्जाम्पल है। इसमें कैसे फ्रूटिंग बॉडीज का फॉर्मेशन होता है, तो यहाँ पे आप कुछ देखिए, यहाँ पे आप देख रहे होंगे ये बी, ये बी क्या है, ये आपका ये पेनिसिलियम है। इसमें आप देख रहे होंगे कॉनिडिया का फॉर्मेशन हो रहा है, इसके नीचे आपका क्या है फेलाइड है एंड मेट्यूला है एंड रेमस है एंड कॉनिडोफोर है। तो जस्ट ये क्या होता है, इसमें कई सारे सेगमेंट्स होते हैं इस तरीके से, और सबसे ऊपर में आपका कॉनिडिया। कॉनिडिया क्या है, तो ये स्पोर्स हैं। स्पोर्स किस टाइप के, तो असेक्सुअल स्पोर हैं। कैसे हैं, असेक्सुअल, असेक्सुअल स्पोर्स हैं ये। एंड देन ये नीचे आप माइसीलियम देख सकते हैं, ये क्या है, माइसीलियम है, ये पूरा का पूरा स्ट्रक्चर माइसीलियम। ये क्या है, सैक्रोमाइसिस है। ये क्या है, सैक्रोमाइसिस है। सैक्रोमाइसिस क्या, तो जस्ट आपका जो ईस्ट होता है ना, ईस्ट, ईस्ट आपका वही आपका सैक्रोमाइसिस है। यूनिसेलुलर होता है ये, यही आपका यूनिसेलुलर मिल जाता है, बाकी आपका जल्दी यूनिसेलुलर मिलता नहीं है फंगाई में। तो इसमें आप सेल वॉल देख सकते हैं, सेल मेम्ब्रेन उसके नीचे देख सकते हैं। देन उसके बाद एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम है, ये राइबोसोम्स प्रेजेंट है इसके अंदर, है ना। न्यूक्लियस ये रहा आपका बड़ा सा स्ट्रक्चर जो दिख रहा है। एंड उसके बाद आपका ये माइटोकॉन्ड्रिया है जो एनर्जी का प्रोडक्शन करता है। वैक्यूल बहुत बड़ा स्पेस घेर लेता है स्पीसीज का। तो कुछ इस तरीके का इसमें स्ट्रक्चर देखने को मिलता है। हाँ, एस्कस की बात कर रहे थे हम, तो ये आपको एस्कस इस तरीके से दिखेगा, इस तरीके से, ये देखिए एस्कस है ये, है ना। और ये किस पे होगा, तो होस्ट सेल पे होगा। क्या होगा, होस्ट सेल, नेक्ड एस्की, नो एस्कोकार्प। तो कुछ इस तरीके का आपका इस तरीके से स्ट्रक्चर देखने को मिलेगा। यहाँ पे एस्की का ये क्या है, पैराफाइसिस स्ट्रक्चर है, एस्कोकार्प का वॉल हो गया, एस्कस का स्ट्रक्चर ये हो गया, एंड क्लेस्टो थेसियम, इस तरीके का स्ट्रक्चर आपको देखने को मिल जाएगा। सी वाला आपका क्या है, तो सी वाला जस्ट आपका क्या है, न्यूरोस्पोरा है। ये क्या है, ये न्यूरोस्पोरा, जस्ट इसमें बडिंग आप देख सकते हैं। ये क्या है, मैक्रोकॉनिडिया, यानी आ, क्या है, बड़े बड़े से इसमें कॉनिडिया सेल है, है ना। जस्ट ये भी ये क्या है, असेक्सुअल, असेक्सुअल स्पोर है। देन उसके बाद पैरेंथेसियम है, इसमें एस्की एंड पैराफाइसिस, इसमें बहुत थोड़ा आ, क्या है, क्लोज स्ट्रक्चर दिखाया गया है, आई मीन हाइमेनियम, है ना। तो ये डिफरेंट डिफरेंट काइंड ऑफ आपको क्या है, डी टू जी आपको यहाँ पे क्या मिल जाएंगे, sexual fruiting bodies of Ascomycota. Ascomycota के different different type of fruit budding, अ, मिल जाएंगे। इसमें से आपके स्पोर्स का फॉर्मेशन होता है वहां से। यहाँ पे आप देख रहे होंगे ना एस के एन पैराफाइसिस, यहाँ देख रहे हैं छोटा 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 छोटा, ये जस्ट ये अगर एक निकाल दिया जाए इसमें से तो इसमें आपका क्या है, अ, कई सारी फ्रूटिंग बडीज का फॉर्मेशन होता है। खैर देख लीजिए आप स्ट्रक्चर, बाद में अभी कभी आप क्या आ गया पेपर में कि भाई बनाओ कैसे बनाओगे तो आपको आना चाहिए। देन हम बात करें डिवीजन बेस बेसिडियोमाइकोटा की, तो इसमें मेजॉरिटी ऑफ बेसिडियोमाइकोटा जो है उसके मेंबर्स कैसे होते हैं, तो माइसीलियल होते हैं। कैसे होते हैं? माइसीलियल होते हैं, माइसीलियम इनमें होते हैं। एंड इन मोस्ट बेसिडियोमाइकोटा इसमें डोलीपोर प्रेजेंट होता है। डोलीपोर क्या होता है गाइस? तो जैसे कि अगर मैं बात करूँ, ये मान लीजिए माइसीलियम है और ये माइसीलियम में क्या है, ये सेप्टा है और सेप्टा में एक पोर है, कुछ इस तरीके का पोर का फॉर्मेशन है। ये चीज़ हमने पढ़ा था, है ना, पिछले चैप्टर में हमने पढ़ा था। इसी को हम क्या कहते हैं, डोलीपोर कहते हैं। क्या कहते हैं, डोलीपोर। ये क्या है आपका डोलीपोर। यहाँ से आपका क्या है, जो भी आपका प्लाज्मा, प्लाज्मा प्रोटोप्लाज्म में जो भी आपके कंटेंट वगैरह यहाँ से आर पार हो सकते हैं, ठीक है, अक्रॉस जा सकते हैं इसके। तो ये जस्ट आपका सेप्टा हो गया और ये सेप्टा में प्रेजेंट है डोलीपोर, ठीक है। तो ये डोलीपोर आप समझ गए होंगे, इसी को हम कहते हैं डोलीपोर सेप्टम कहते हैं। देन उसके बाद देखिए क्या है, माइसीलियल सेल। ये माइसीलियल सेल में आपको मिलेगा and wall is prominent present, wall भी इसमें प्रेजेंट होता है। देन उसके बाद देखिए क्या है, however some are yeast like unicellular are और इवन डायमॉर्फिक होते हैं। कुछ ऐसे होते हैं यूनिसेलुलर होते हैं और कैसे दिखते हैं, ईस्ट की तरह दिखते हैं ना, जस्ट आपका ओवल शेप्ड। तो वो कैसा होता है, वो क्या होता है, capable of switching between mycelial to yeast like growth, यानी माइसीलियल स्ट्रक्चर भी बना लेते हैं और बाद में कभी अगर ईस्ट लाइक ग्रोथ करना है तो वो भी उसमें होने लगता है। डायमॉर्फिक, डायमॉर्फिक हमने पढ़ा था, किसमें पढ़ा था, तो हमने जब ओबेलिया के बारे में हम पढ़ रहे थे तो हमने क्या है पॉलिप और क्या कहते हैं मेडुसा, जो हमारे जो जूलॉजी में पढ़ा था ना, तो जस्ट इसमें भी आपके डायमॉर्फ मतलब दो फॉर्म उसमें होंगे, ठीक है, बता दिया मैंने। देन उसके बाद एक यहाँ पे एक एग्जाम्पल दे रखा है बेसिडियोमाइकोटा का, ये क्या है, फिलोबेसिडिया, बेसिडिएला, है ना, फिलोबेसिडिएला है ये। ये कैसा होता है, तो क्रिप्टोकोकस भी कहते हैं इसे। डेंजरस ह्यूमन पैथोजेंस, ये बहुत ही ज़्यादा डेंजरस क्या है, ह्यूमन पैथोजन है, यानी अगर एक बार इंसान के दिमाग में प्रवेश कर ली है तो फैटल हो जाएगा। ये क्या है, डिजीज ऑफ ब्रेन कहलाता है। क्या कहलाता है, डिजीज ऑफ ब्रेन, यानी दिमागी बीमारी है, डिजीज ऑफ, डिजीज ऑफ ब्रेन, ठीक है, याद रखिएगा क्रिप्टोकोकस, क्रिप्टोकोकस याद रखिएगा। In the mycelial form three kind of mycelia may be formed during the life cycle of an organism. इसमें क्या है, इसमें जो माइसीलियल फॉर्म जो है इसका वो कैसा होता है, थ्री काइंड ऑफ माइसीलिया, आ, क्या है, मे बी फॉर्म्ड होता है उसके पूरे लाइफ साइकिल में। तीन तरह का माइसीलिया किस तरीके से होता है तो वो भी हम जानते हैं थोड़ा सा। देखिए क्या है, पहला मोनोकैरियोटिक होगा, यानी कैसा होगा, हैप्लॉइड होगा, और उसे हम क्या कहेंगे, प्राइमरी माइसीलियम कहेंगे।
क्या कहेंगे गाइस? प्राइमरी माइसीलियम कहेंगे, है ना। मोनोकैरियोटिक होगा। मोनोकैरियोटिक यानी उसमें जो न्यूक्लियस होगा वो एक ही होगा। क्या होगा? न्यूक्लियस होगा वो एक ही होगा, इसलिए हम इसको क्या कहेंगे? मोनोकैरियोटिक कहेंगे। तो माइसीलियम में कुछ इस तरीके से एक ही न्यूक्लियस जब प्रेजेंट होगा। सोमेटिक इसलिए कहेंगे क्योंकि उसमें अ, क्या है, सोमेटिक माइसीलियम यानी सोमेटिक उसमें डिवीजन हुआ होगा। देन उसके बाद क्या है, डाइकैरियोटिक सेकेंडरी माइसीलियम की बात करें, with each hyphal cell possessing two haploid cells and belonging to strain. हाँ, ये आपका याद रखना कि ये इसमें एक ही न्यूक्लियस प्रेजेंट है तो ये क्या होगा, हाइप्लॉइड होगा, है ना। ये जो एन होगा, नंबर ऑफ क्रोमोसोम्स में क्या होगा, वन होगा, सॉरी ये एन होगा, वन नहीं होगा। देन देखिए क्या प्राइमरी माइसीलियम मैंने बता दिया, हाँ सेकेंडरी माइसीलियम पे थे हम। तो with each hyphal cell possessing two haploid nuclei present in two of the two strain. तो इसके क्या है, इसमें आपको क्या है, दो इस तरीके से आपको क्या है न्यूक्लियाई मिलेगा, जो कि आपके क्या होंगे, डाइकैरियोटिक होंगे। ये चीज भी मैंने बताया आपको डाइकैरियोटिक क्या होते हैं। तो इस तरीके से आपको डाइकैरियोटिक फेस इसमें दिख जाएगा। ये सेकेंडरी माइसीलियम कहलाएगा। ईच माइसीलियम क्या होगा, each cell possessing two haploid nuclei, दो हैप्लॉइड न्यूक्लियाई होगा, एन प्लस एन वाला जो स्टेज होता है ना उसी को कहते हैं डाइकैरियोटिक स्टेज। और ये दोनों ही क्या होंगे, अलग-अलग स्ट्रेन के होंगे, याद रखिएगा। एंड उसके बाद एक आता है आपका डाइप्लॉइड न्यूक्लियस। अब क्या है, डाइप्लॉइड है, हैप्लॉइड था अब तक, अब डाइप्लॉइड हो गया, पोजेसिंग यूनिन्यूक्लिएट टर्सरी माइसीलियम। तो कुछ इस तरीके का माइसीलियम होगा इसमें, उसमें क्या होगा, कुछ इस तरीके से आपका जो दोनों है इस तरीके से कंबाइन हो चुका होगा, आ, क्या कहते हैं न्यूक्लियस। तो आपका क्या बनाएगा, एक डाइप्लॉइड, डाइप्लॉइड न्यूक्लियस होगा। इसके पास क्या होगा, न्यूक्लियस फ्यूजन हो चुका होगा इन दोनों न्यूक्लियस का। तो देन इसको हम क्या कहेंगे, आ, इसमें number of chromosome two N होगा, ठीक है। देन हम बात करें dikaryotic state in a secondary mycelium. ये डाइकैरियोटिक स्टेट जो सेकेंडरी माइसीलियम जो आपने देखा, ये देखिए डाइकैरियोटिक सेकेंडरी माइसीलियम इसमें, तो ये क्या है, आ, कहाँ गए हम, हाँ, maintain through a specialised kind of cell. इसमें क्या है, एक स्पेशलाइज्ड, अ, क्या है तरीके का सेल होता है जो कि इसे मेंटेन करता है। इसमें क्या है, involving the formation of clamp connection. उसमें क्या होता है, एक क्लैम्प कनेक्शन का फॉर्मेशन होता है। आ, समझेंगे इसको डीप में, क्लैम्प कनेक्शन क्या होता है, कैसे होता है, हम समझेंगे। पहले, आ, इसे कंप्लीट करते हैं, अभी क्लैम्प कनेक्शन आया नहीं है। सेक्सुअल रिप्रोडक्शन की बात करें, involve the formation of small and massive fruiting bodies of basidiocarps, ठीक है। यानी जो बेसिडियोकार्प्स का जो फॉर्मेशन होता है वो जस्ट आपने, आ, पढ़ा था ना, आ, क्या कहते हैं बेसिडियोकार्प, ये आपका होता है बेसिडियोमाइकोटा में, और ये स्पोर्स है, ठीक है, स्पोर्स का जो फॉर्मेशन होता है। एंड देन उसके बाद जो आपका एस्कोमाइकोट में एस्केडियो एस्कोकार्प जो होते हैं आपके, तो वो छोड़िए, ज़्यादा हम डीप में नहीं जाएंगे। देखिए बस हम समझते हैं कि फ्रूटिंग बडीज का ये बेसिडियोकार्प में फॉर्मेशन होगा। ये जो हैप्लॉइड बेसिडियोकार्प्स होंगे ये क्या होंगे, ऑन अ स्पेशलाइज्ड स्ट्रक्चर जिसे कहेंगे बेसिडियम या फिर बेसिडिया प्लूरल होता है ये, तो बेसिडियम में ये प्रेजेंट होते हैं। बेसिडियोस्पोर जो है जर्मिनेट करता है to produce haploid monokaryotic mycelium, monokaryotic mycelium.
है, ये क्या है, हाइप्लॉइड मोनोकैरियोटिक, यानी एक ही आपकी क्या होगी, न्यूक्लियस होगी अंदर में, सेल के अंदर। तो एक तरीके से वो माइसीलियम जो होगा वो कैसा होगा, basidiopore germinate to produce haploid monokaryotic mycelium representative the life cycle of two genera of Puccinia Agaricus describe in subsection. इसको जब हम आगे डिस्क्राइब करेंगे ना तब उसमें आपको ये क्या है, इसके लाइफ साइकिल में आपको देखने को मिलेगा ये चीज, है ना। द कॉमन बेसिडियोमाइकोटा आपके मशरूम हो गए, पफ बॉल हो गए, स्टिंक हॉर्न हो गया, या फिर कोरल फंगई, या फिर रस्ट एंड स्मूथ फंगई हो गया, है ना, जो कि स्मूथ फंगई आपका क्या कहते हैं वीट वीट में भी लग जाता है, पाउडर बना देता है पूरे वीट के दाने को। देखेंगे आगे। देन देखिए क्या है, role of crozier. Crozier just मैंने बताया था हुक वाला स्ट्रक्चर इस तरीके से, है ना, इसका किस तरीके से फॉर्मेशन होता है, क्या काम होता है, उसके बारे में हम जानेंगे। उससे पहले देखिए यहाँ पे डाइकैरियोटाइजेशन की बात करें, क्लैम्प कनेक्शन इन डाइकैरियोटाइजेशन। देखिए क्या होता है, डाइकैरियोटिक माइसीलिया जो characterised by the Ascomycota and Basidiomycota. Dikaryotic mycelia किसमें मिलेगा आपको, तो याद रखिएगा नंबर ऑफ एस्कोमाइकोटा, यानी ज्यादातर आपको एस्कोमाइकोटा या फिर बेसिडियोमाइकोटा में मिलेगा। Then they exist prominent difference in the mode, timing and phase of the life fungus of the when the event occurs. ठीक है, यानी वो कब एग्जिस्ट करते हैं, प्रोमिनेंट डिफरेंस क्या है उनमें इसके मोड में, तो इसमें आपको क्या है टाइमिंग हो गया या फेस हो गया, है ना, उसके लाइफ साइकिल ऑफ FUNGUS में, तभी ये अकोर करते हैं। ठीक है, एक फिक्स्ड टाइमिंग होता है जिसमें आपका क्या होता है डाइकैरियोटिक माइसीलिया का फॉर्मेशन होता है, है कि नहीं। या फिर अब मैं बात करूँ वो फेस जो होता है डिफरेंट फेस, जिसे हम डाइकैरियोटिक फेस भी कहते हैं, है ना, तो एक इवेंट होता है जस्ट वो अकोर होता है किसमें, फंगाई में। हम बात करें क्रोजियर इन एस्कोमाइकोटा, ये क्रोजियर जो है, ये हुक लाइक स्ट्रक्चर जो है, ये आपका माइसीलियम में या हाइफल सेल में किस तरीके से फॉर्म होता है। तो देखिए क्या मोस्ट एस्कोमाइकोटा जो है उसमें आपको क्या ईस्ट डेवलप करता है crozier during sexual phase of the life cycle. वो क्या करता है ईस्ट डेवलप, हाँ ये क्या लिखा है Ascomycota except a few yeast develop crozier during sexual phase in the life cycle. हाँ आपका जो क्रोजियर जो है वो ईस्ट जो डेवलप करता है वो क्या है सेक्सुअल फेस में ही करता है। बाकी जो है a multi nucleate asco ascogonium possess a long hyphal branchial behave trichogyne. वो क्या है जस्ट ट्राइकोगाइन की तरह क्या है बिहेव करता है। आ, कौन करता है, आ, तो ये आपका कौन सा है मल्टी न्यूक्लिएट एस्कोगोनियम है ना, उसमें कई सारे न्यूक्लिएट होते हैं एस्कोगोनियम में। Ascogonium just a sexual cell होता है, आ, और उसके बाद possessing a long hyphal branches behave as, और उसमें लॉन्ग हाइफल ब्रांचेस होते हैं ना, जस्ट बिहेव करता है कैसा, आ, क्या कहते हैं ये आ, क्या कहते हैं ट्रिकोगाइन। ट्रिकोगाइन क्या होता है? ट्रिकोगाइन एक तरीके का आ, एक तरीके से कहेंगे प्रोलोंगेशन क्या होता है, टर्मिनल और क्या होता है सिलेंड्रिकल एक तरीके से आ, वो होता है, एक ट्यूब लाइक होता है ना, ट्यूब जिसमें से क्या होता है फर्टिलाइजेशन होता है, फर्टिलाइजेशन ट्यूब। तो जस्ट उसको हम कह सकते हैं, दिखाता हूँ मैं आपको, यहाँ पे दिखाता हूँ, कहाँ गया कहाँ गया कहाँ गया ट्राइकोगाइन। ये कुछ इस तरीके से देख रहे हैं, ये इतना लंबा सा ये ट्यूब लाइक स्ट्रक्चर है, है ना। तो ये जस्ट ये ट्राइकोगाइन लाइक स्ट्रक्चर बना रखा है इन्होंने। देखिए अभी हम समझते हैं इसे। तो देखिए क्लैम्प कनेक्शन क्या होता है इस सब के बारे में अभी हम जानेंगे। देन देखिए कहाँ गया कहाँ गया कहाँ गया, हाँ तो देखिए क्या स्पर्मेटिया जो act as a male cells की तरह क्या करता है, एक्ट करता है। स्पर्मेटिया क्या है, स्पर्मेटिया मेल सेल की तरह एक्ट करता है। And then spermatia are the chemically attracted by attracted to the trichogyne and unite and fuse it. वो क्या है सर, स्पर्मेटिया केमिकली अट्रैक्ट होता है ट्राइकोगाइन के थ्रू और वो यूनाइट या फिर फ्यूज हो जाता है वहीं पे, है ना, फर्टिलाइजेशन। मैंने अभी बताया ट्राइकोगाइन क्या होता है, जस्ट वो फर्टिलाइजेशन ट्यूब होता है ना, जस्ट यहाँ पे एक सेल होगा, जस्ट यहाँ पे एक न्यूक्लियस होगा, ये दोनों न्यूक्लियस आपस में फ्यूज कर जाएगा एंड देन उसके बाद आपका एक जाइगोट का फॉर्मेशन होगा ना ये, आ, तो उसको आगे समझेंगे। देखिए एंड देन क्या है, the wall between the trichogyne and the spermatium dissolve. उसके बिटवीन जो वॉल होगा ट्राइकोगाइन एंड स्पर्मेटियम वो क्या हो जाएगा, डिसॉल्व हो जाएगा। आ, एक मिनट थोड़ा सा वेट करते हैं थोड़ा सा, सॉरी फॉर डिस्टर्बटिंग, थोड़ा सा सर्दी हो गया मुझे, थोड़ी सी प्रॉब्लम हो रही है, खैर छोड़िए। हमें आपका प्रिपरेशन कराना है तो वो आपके ज़्यादा डिपेंड करता है। <clears throat> तो देन देखिए क्या है, आ, हम बात कर रहे थे कंटेंट्स ऑफ अ, नीचे चलते हैं हम थोड़ा, हाँ स्पर्मेटियम जो है आपका माइग्रेट कर जाता है किधर, एस्कोगोनियम। एस्कोगोनियम जस्ट क्या होता है, वो सेक्सुअल स्पोर होता है ना, जस्ट गैमेट कह सकते हैं इसे, तो वो माइग्रेट कर जाता है एस्कोगोनियम में, ठीक है। अब ये जो स्टेज होता है, ये जो स्टेज होता है इसमें क्या होता है, स्पेशलाइज्ड जो सेल होते हैं इसके अंदर, specialised cell is formed in female gametangium, यानी जो इसमें स्पेशलाइज्ड सेल कौन सा है, ये स्पर्मेटियम जो है वो जस्ट एक्ट कैसे करता है, नहीं स्पर्मेटियम तो यहाँ पे मेल सेल कहा गया था, ये जो एस्कोगोनियम जो है यहाँ पे वो जो क्या है फीमेल गैमेटेंजियम की तरह एक्ट करता है। हाँ ये देखिए एस्कोगोनियम, एस्कोगोनियम फीमेल गैमेटेंजियम की तरह एक्ट करता है। एंड देन क्या है, ये जो सेल जो है ये क्या कहलाता है, एस्कोगोनियस हाइपा, सॉरी एस्कोजीनियस हाइपा कहलाता है। यहाँ पे pair dikaryotes migrate into the ascogenous hypha. तो देन देखते हैं यहाँ पे हम नीचे, हाँ ये वाला जो देखिए ये पिक्चर थोड़ा देखते हैं हम थोड़ा, ये सम कॉमन क्या है, बेसिडियोमाइकोटा है, यहाँ पे आप देख सकते हैं, यहाँ पे आपका कॉमन मशरूम मिल जाएगा। इसमें आपको क्या है, ऊपर वाला पीलस, इधर स्केल्स एंड देन नीचे आपको ये जो छतरी है ना, ये गिल्स लाइक स्ट्रक्चर दिख जाएगा, फिर ये एन्यूल्स दिख जाएंगे आपको, स्ट्राइप मिल जाएगा एंड वॉल्व मिल जाएगा, इस तरीके का मिल जाएगा, है ना। देन उसके बाद आपका क्या है, ये क्या है, मोर्चेला, मोर्चेला या फिर मोरल या फिर गुची कहते हैं इसको, है ना। ये भी एक टाइप का मशरूम है, या मैं कहूँ क्या कहते हैं, बेसिडियोमाइसेट से। <clears throat> देन उसके बाद देखिए आप ये क्या है, लिकोपर्डोन, लिकोपर्डोन या पफ बॉल भी हम कहते हैं। ये ऑस्टियोल पर्डियम एंड जस्ट इसके क्या है पार्ट है, है ना, पर्डियम, ग्लैब एंड स्ट्राइप, ये कुछ इसके क्या है जस्ट पार्ट है। तो मैं बात कर रहा था, क्या बात कर रहा था यहाँ पे, आ, क्या था ये, हाँ, जो पेयर डाइक्रोन्स है, यानी डाइक्रोन्स यानी जो दो न्यूक्लियस वाले जो है ये माइग्रेट करके कहाँ पे इनटू दिस एस्कोगोनियस जो हाइफा है उसमें माइग्रेट करके कहाँ पे आ जाते हैं, tip of the ascogenous hypha recurves and form a hook. Picture के थ्रू आपको ज़्यादा अच्छे से समझ में आएगा, ठीक है, जिसे हम क्रोजियर कहेंगे, क्रोजियर, है ना। तो यहाँ पे आपको नहीं समझ में आ रहा होगा, यहाँ पे थोड़ा सा मैं दिखा दूं आपको। हाँ, ये देखिए, role of crozier in dikaryotization, किस तरीके से डाइकैरियोटाइजेशन होता है एस्कोमाइकोटा में। तो हम फर्स्ट ए में देखते हैं, यहाँ पे आपको दो न्यूक्लियस दिख रहे होंगे <clears throat> जिसे हम न्यूक्लियाई कहते हैं, दो डिफरेंट डिफरेंट स्टेन के अलग अलग। तो ये देखिए क्या है, इस तरीके से ये जो है ना ये हुक लाइक स्ट्रक्चर बनाता है, इसे हम क्रोजियर कहते हैं। देन ये क्या होगा, ये क्या है एस्कोगोनियम या और ये एस्को जे क्या है जीनियस हाइफा है, ठीक है, जहां पे ये फंक्शन जो है क्रोजियर जो है, क्रोजियर का फॉर्मेशन होगा। <clears throat> देन यहाँ पे देख सकते हैं आप, ये जो न्यूक्लियस है, ये न्यूक्लाई जो है ये अलग अलग दो फोर न्यूक्लाई में बढ़ जाते हैं, है ना। और ये जो दो न्यूक्लाई हैं ऊपर के, ये कुछ इस तरीके से ऊपर में ये लॉक हो जाते हैं, है ना। ये क्या है, इस तरीके से ये एक सेप्टा सा हो जाता है, यहाँ पे बाउंड्री बन जाती है और ये लॉक हो जाते हैं, जिसको हम कहते हैं पी, ये क्या है, पी न्यू पेन्यू अल्टीमेट, ये क्या है, पी पेन्यू अल्टीमेट सेल कहेंगे इसे, क्या कहेंगे, पेन्यू अल्टीमेट सेल कहेंगे। एंड देन ये क्या है, पेन्यू अल्टीमेट सेल, ये क्या है, ये एस्कस बना लेगा एक तरीके से, इनिशियल एस्कस का फॉर्मेशन करेगा। देन एक तरीके से फिर उसके बाद साइड से एक और न्यू क्रोजियर का फॉर्मेशन होने लगेगा, है ना। तो ये क्या है, प्रोसेस चलता रहता है, इस तरीके से बनेगा, इस तरीके से, और उसके बाद यहाँ पे इस तरीके से बनेगा। ये जस्ट ये क्या है, प्रोसेस चलता रहता है ना, कुछ इस तरीके का प्रोसेस चलता हुआ दिखेगा। फिर उसके बाद ये क्या है, एस्कस वन, आपको कुछ इस तरीके से ये आठ सेल में डिवाइड हो जाएगा, डिफरेंट डिफरेंट इसके। और ये एस्कस टू आप देख सकते हैं ना, पहले चार सेल में एंड देन सॉरी चार सेल कह रहा हूँ, न्यूक्लाई में चार सेल, चार न्यूक्लाई में, और इसके बाद ये आठ न्यूक्लाई में डिवाइड हो जाएगा। और ये आठों के आठ न्यूक्लाई क्या है, एक इंडिविजुअल अलग अलग स्पोर्स बना लेंगे, ठीक है। तो कुछ इस तरीके से आपने देखा क्रोजियर किस तरीके से आता है। तो यही पे लिखा है both the dikaryon nuclei divide simultaneously and produce four nuclei, ठीक है। यहाँ पे इन्होंने क्या कर लिया, सिंपली यहाँ पे फोर न्यूक्लाई का फॉर्मेशन कर लिया, ये देख लीजिए, नहीं ये वाला रीजन था ना, ये वाला फोर न्यूक्लाई का फॉर्मेशन कर लिया, ये वाला देख रहे हैं आप। देन उसके बाद आपका क्या है, यहाँ पे लिखा है टू मेल होगा और टू फीमेल होगा, याद रखिएगा दो मेल और दो फीमेल होगा। अपोजिट स्ट्रेन, मैंने कहा था ना पहले, अपोजिट स्ट्रेन। इसीलिए कहा था क्योंकि वो मेल और फीमेल दोनों आपके क्या होंगे, अलग-अलग स्ट्रेन के उसमें क्या होंगे, आ, एक तरीके से साइमल्टेनियसली डिवाइड हो जाएंगे। देन उसके बाद क्या है, the wall, uh, deposition result in the formation of three cells upper, uh, P, क्या है ये, प्यून्यूल, पेन्यूल्टिमेट एंड बेसल, ठीक है, पेन्यूल्टिमेट और बेसल में वो क्या हो जाएंगे इस तरीके से आपके यहाँ पे देखना, यहाँ पे दिखाया था मैंने अपर रीजन में, ये देख रहे हो, ये क्या है पेन्यूल्टिमेट, जो पेन्यूल्टिमेट जो आपका क्या है सेल है, इस तरीके से फॉर्मेशन है, और दो ये तीन सेल कुछ इस तरीके से नीचे रह जाएंगे, है ना। तो सेल कह रहा हूँ फिर से न्यूक्लियर, है ना, तो कुछ इस तरीके से <coughs> हाँ फॉर्मेशन हो जाएगा सेल का। वन न्यूक्लियस क्या है, passes on the apical cell, one जो न्यूक्लियस है वो किधर पास कर जाएगा, वो एपिकल सेल में पास कर देगा, and one to the basal, वो क्या है एक ऊपर की तरफ और एक जो बाकी के जो बचे हैं वो न्यूक्लियस नीचे की तरफ हो जाएंगे, ठीक है। ये पेन्यूल्टिमेट सेल है, गेट टू न्यूक्लाई, वो एक तरीके से दो न्यूक्लाई पाता है, ऊपर में आपने देखा ही था यहाँ पे, ये इनको क्या मिलता है, पेन्यूकेट, पेन्यूल्टिमेट सेल जो है ये इस पे दो न्यूक्लाई आता है। ये दो न्यूक्लाई क्या करता है, वन ईच न्यूक्लाई जो है एक मेल होगा एक फीमेल ऑरिजिन से बिलोंग करेगा, बाई न्यूक्लिएटेड होगा। Cell enlarges and develop into an ascus, वो क्या होगा बाद में बाय न्यूक्लियस जो है ये डेवलप कर लेगा एस्कस में, है ना, ये एस्कस बना लेगा, एस्कस इनिशियल, है ना। <coughs> हम्म, फिर उसके बाद देखिए क्या है, later two nuclei fuse and form a diploid nucleus, और ये बाद में ये दोनों न्यूक्लाई जो है ये फ्यूज होके एक डायप्लॉइड न्यूक्लियस बना देगा। यहाँ पे आप देखिए ये दोनों न्यूक्लाई फ्यूज होके कहाँ पे, कहाँ पे डायप्लॉइड न्यूक्लियस बना लेगा, ये डायप्लॉइड न्यूक्लियस बना लेगा, ठीक है। एंड देन उसके बाद आपका क्या है, अ, यहाँ पे diploid nucleus divide meiotically and produce, uh, four haploid nuclei. Four haploid nuclei का फॉर्मेशन जब फ्यूज कर जाएगा ये डायप्लॉइड न्यूक्लाई, एंड देन ये फोर न्यूक्लाई का फॉर्मेशन करेगा, एंड फोर न्यूक्लाई जो है आपका, अ, क्या कहते हैं, ये फोर, ये वाला है ना फोर न्यूक्लाई, ये फोर न्यूक्लाई हुआ ना, हाँ ये फोर न्यूक्लाई हुआ, ये टू न्यूक्लाई हुआ। तो देखिए क्या है, ये फोर न्यूक्लाई, अ, का फॉर्मेशन कर देगा एंड फर्दर मियोटिक डिवीजन होने के बाद result in formation of eight या फिर उससे ज़्यादा क्या है, अ, न्यूक्लाई पर एस्कस मिल जाएंगे आपको। क्या है यहाँ पे कई एट या फिर एट से ज़्यादा आपको क्या है पर न्यूक्लाई एस्कस आपको यहाँ पे, अ, मिल जाएंगे। देन इसमें क्या होगा, division of cytoplasm also takes place, division भी हो गया यहाँ पे, देखिए साइटोप्लाज्म का भी डिवीजन हो गया इसमें, देखिए इस तरीके से साइटोप्लाज्म का भी डिवीजन हो गया। एंड देन क्या है, फोर एट और more haploid protoplast are formed which transform into ascospore. ये जो फोर और एट जो है, अ, या फिर उससे ज्यादा जो हैप्लॉइड प्रोटोप्लास्ट जो फॉर्म हुए हैं वो क्या है, ट्रांसफर हो जाते हैं एस्कोस्पोर में।
एबव जो इवेंट जो हुए एक तरीके से डेसिपेटेड हमने देखना 10.6 में, ये नीचे एबव कह रहा है, ये नीचे में 10.6, ठीक है। तो ये कुछ इस तरीके का ये पूरा का पूरा, अ, फंक्शन प्रोसेस होता है। देन उसके बाद हम आ जाते हैं क्लैम्प कनेक्शन इन बेसिडियोस्पोर। अभी हमने क्या देखा क्या समझा, तो हमने जस्ट हमने इसमें अपने क्रोजियर के बारे में समझा, क्रोजियर का फॉर्मेशन किस तरीके से होता है, है ना, हुक रिकर्व कैसे करता है, वो सारी चीजें हमने देखा। देन उसके बाद अब हम आ जाएँगे, अ, क्या कहते हैं क्लैम्प कनेक्शन कैसे होता है क्लैम्प कनेक्शन। तो देखिए जो ये डिवीजन होता है डाइकैरियोटिक हाइफल सेगमेंट्स का is quite unique in most Basidiomycota. ये क्या है, काफी यूनिक है। ये क्या है इसमें, अ, ज्यादातर बेसिडियोमाइकोटा में। ये क्या है, binucleate terminal segment develop a short lateral, ये क्या है बाई न्यूक्लिएटेड, <clears throat> दो न्यूक्लियस होगा तो बाई न्यूक्लिएटेड कहा गया है इसे। सेगमेंट डेवलप है short lateral, uh, outgrowth, it extends and takes the form of a hook and fuses <clears throat> the adjacent segment, the called clamp connection. देखते हैं अब यहाँ पिक्चर के माध्यम से, तो कुछ इस तरीके से क्लैम्प कनेक्शन होता है किसमें, बेसिडियोमाइकोटा में। यहाँ आप देख रहे होंगे ए न्यूक्लियस देखने को मिल रहा है, <clears throat> ये बी न्यूक्लियस देखने को मिल रहा है, ठीक है, दोनों अलग-अलग स्ट्रेन के हैं। यहाँ पे कुछ इस प्रकार से क्लैम्प बनता है, क्लैम्प कहें या फिर एक तरीके से, आ, ये <clears throat> हुक टाइप का फॉर्मेशन होता है। ये जस्ट जाके इधर ये, ये देखिए पहले ये क्या है, ये जो डिफरेंट डिफरेंट स्ट्रेन के है, ए जो है आपका ए वन और ए में डिवाइड हो जाता है, बी जो है ये बी और बी वन में डिवाइड हो जाता है, है ना। इसमें से जो ए वाला जो है वो जस्ट ये हुक का फॉर्मेशन करके ये इस साइड इसके किसके बी के पीछे आ जाता है, किसके बी के पीछे आ जाता है, और जो बी है बी वन है वो ए वन के आगे आ जाता है, ठीक है। तो कुछ इस तरीके से इसमें क्या होता है, इस तरीके से आपके, अ, ये डिवाइड हो जाते हैं, क्या है ये न्यूक्लियाई इस तरीके से इसमें, अ, डिवाइड हो जाते हैं, और इनके बीच में क्या है सेप्टम का फॉर्मेशन हो जाता है। इस तरीके से देख रहे होंगे आप सेप्टम का फॉर्मेशन हो जाता है। तो जस्ट यही चीज है, इसमें ज्यादा कुछ बताया नहीं गया। Now when the nuclei migrates into a hook, hook से माइग्रेट जब कर जाता है, remain the cell, subsequently the two nuclei divide simultaneously, दो न्यूक्लाई क्या होता है अपने आप डिवाइड हो जाता है। Let us the label the nucleus hook as a A and one of the B, एक को ए और एक को बी लिया, उसमें माइटोटिक डिवीजन होता है, है ना, <clears throat> सेलुलर डिवीजन होता है। देन उसके बाद फोर न्यूक्लाई ए और ए वन में और बी और बी वन में डिवाइड हो जाता है। ए वन और बी वन माइग्रेट कर जाता है डिस्टल, अ, टर्मिनल एंड में, अ, ऊपर की तरफ। एंड उसके बाद देखो क्या है, अ, बी और B remains the sub apical region, uh, nucleus A in the hook. A क्या है हुक में आ जाता है, इस तरीके से ये हुक, हुक में आ जाता है, ए ये हुक में आ जाता है, और ये देख सकते हैं ए वन यहीं पे रह जाता है, बी वन इधर होता है। तो देन उसके बाद देखिए क्या है, अ, सब एपिकल रीजन, एंड उसके बाद now the cell wall are, uh, laid down in such a way terminal cell is cut off the proximal end, proximal end से उसको कट ऑफ कर देता है, as well as the hook from the hook, hook से भी कट ऑफ कर देता है। देन उसके बाद टर्मिनल सेल गेट्स न्यूक्लाई, ये क्या है A one and B one, the nucleus A migrates through the hook to subterminal cell, the nucleus B is already present, the newly formed terminal cell two nuclei A and B divides again and via clamp connection to proliferate secondary mycelium. Rust and smut fungi do not form clamp connection. Rust और स्मूथ फंगाई ये क्लैम्प कनेक्शन फॉर्म नहीं करते। The events are dissipated in 10.7 में। तो ये जस्ट ये प्रोसेस चलता रहता है, जैसे कि यहाँ पे अभी हो गया है, देन ये आगे भी इसी तरीके का इसमें प्रोसेस चलता जाएगा, ठीक है। इसी तरीके से इसमें क्या होगा, माइग्रेशन होगा न्यूक्लाई का, है ना, वो एक ट्यूब जैसा स्ट्रक्चर बना के, है ना, क्लैम्प बना के, तो कुछ इस तरीके से इसमें क्लैम्प कनेक्शन होता है किसमें, बेसिडियोमाइकोटा में। देन उसके बाद यहाँ पे कुछ इम्परफेक्ट फंगाई के बारे में बताया गया है, यानी क्लास डिट्रोमाइसेट्स की बात है। तो ये जो हमने पिछले यूनिट में पढ़ा था, तो याद करिए एनामॉर्फ और टेलीमॉर्फ के बारे में हमने यूनिट 9 में जो पढ़ा। टेलीमॉर्फ क्या होते हैं, तो मियोटिक मॉर्फ होते हैं। क्या होते हैं, मियोटिक मॉर्फ यानी फॉर्म, है ना। इसमें क्या होता है, द प्रोड्यूसेस एस्कोस्पोर्स और बेसिडियोस्पोर जो है इवेंचुअली क्या है ये, सॉरी ये क्या है, hence is regarded as a sexual phase in the life cycle. ये सेक्सुअल फेस में आते हैं ये लाइफ साइकिल में, एस्कोस्पोर और बेसिडियोस्पोर स्पोर्स FUNGUS में। इन कॉन्ट्रास्ट हम बात करें एनामॉर्फ की, तो एनामॉर्फ माइटोटिक होता है, मतलब माइटोटिक होता है ये, एंड असेक्सुअल मॉर्फ भी इसे कहते हैं। अपने लाइफ साइकिल में असेक्सुअल मॉर्फ का मतलब असेक्सुअली ही प्रोड्यूस होता है। देन उसके बाद देखिए क्या है, these are also refer to a perfect, perfect तब कहेंगे जब वो क्या होगा, सेक्सुअल होगा। इम्परफेक्ट कब कहेंगे, जब असेक्सुअल फेस में होगा अपने लाइफ साइकिल में, है ना। Respectively there are a number of क्या है, fungi known by their anamorphs. ये क्या है, लार्ज नंबर ऑफ फंगाई जो है, जो कि क्या होते हैं, एनामॉर्फ्स कहलाते हैं, है ना। एनामॉर्फ्स यानी जो आपके असेक्सुअल मॉर्फ होते हैं, क्या होते हैं, असेक्सुअल टाइप ऑफ फंगाई होते हैं, ठीक है। एनामॉर्फ याद रखिएगा, लार्ज नंबर ऑफ फंगाई आपको एनामॉर्फ ही मिलेंगे, टेलीमॉर्फ कब मिलेंगे, ठीक है, सेक्सुअल वाले। They reproduce only by asexual conidial phase. वैसे ऑर्गेनिज्म जो क्या है, जो असेक्सुअल रिप्रोड्यूस करते हो और कॉनिडियल फेस में, एग्जांपल जैसे कि सेक्सुअल फेस उसमें क्या हो, स्टिल अननोन हो, मतलब सेक्सुअल फेस हो लेकिन उसमें अभी तक मालूम नहीं चला कि किस टाइप का सेक्सुअल फेस है, तो ऐसे ऑर्गेनिज्म को हम क्या कहते हैं, in this situation anamorphic phase क्या कहलाता है, होलोमॉर्फ कहलाता है। क्या कहलाता है, होलोमॉर्फ, यानी representative fungus in all its expression, यानी इसी सभी एक्सप्रेशन को एक तरीके से एक्सप्रेस कर रहा है, है ना। Such anamorphs are placed by the many mycologist in a separate class deuteromycetes. क्या है, बहुत सारे जो माइकोलॉजिस्ट है, जो फंगाई के विशेषज्ञ हैं, उन्होंने एक अलग सेपरेट क्लास में ड्यूटेरोमाइसेट्स में उनको क्या है डाल दिया है, जिसे कहते हैं इम्परफेक्ट फंगी ना, बस वही चीज। देन उसके बाद देखिए क्या है, whenever the teleomorph of a fungus is found associated with और टू।
such an anamorph they then they are accordingly classified Ascomycota and Basidiomycota. इसमें जो टेलीमॉर्फ है वो क्या है, वो मतलब टेलीमॉर्फ ऑफ ए FUNGUS जो है वो आपको किसमें मिलेगा, किससे एसोसिएटेड मिलेगा, तो ये such an anamorph they can, they are accordingly classified Ascomycota और, uh, जो बेसिडियोमाइकोटा जो हमने क्लासीफाई करा उसमें मिलेगा, depending on the kind of sexual fruiting bodies, uh, produced by them, ठीक है, इनके ही द्वारा क्या है आपके सेक्सुअल बॉडीज को फॉर्मेशन किया जाता है। फॉर एग्जाम्पल की बात करें कॉनिडियल एनामॉर्फ की, तो एस्परगिलस हो गया आपका, Aspergillus associated with ascus, ascus का फॉर्मेशन करते हैं फॉर्मिंग टेलीमॉर्फ यूरो, अ, यूरोटियम। एंड उसके बाद कॉनिडियल एनामॉर्फ की बात करें तो Penicillium is associated with ascus forming teleomorph और टेरा, टेरो, अ, टेलरोमाइसिस, है ना। देन उसके बाद क्या है conidial anamorph Haplotrichum and associated with the basidia forming telomorphic, ये, ये किसमें मिलेगा, तो बॉट्रियो बेसिडियम में, किसमें, कॉनिडियल एनामॉर्फ, अम, हैप्लोट्रिकियम एसोसिएटेड किससे होगा, बेसिडिया से एसोसिएट करेगा फॉर्मिंग टेलीमॉर्फ बेसिडियो। एंड उसके बाद कॉनिडियल एनामॉर्फ जो है Springer, uh, is associated with the basidia forming teleomorph Heterobasidium, ठीक है। तो कुछ इस तरीके से पूरा आपको इसमें फॉर्मेशन होता हुआ देखने को मिलेगा, ठीक है। तो जस्ट ये इम्परफेक्ट फंगाई के बारे में बताया गया था। देन उसके बाद देखिए एस ए क्यू वन है हमारा, एस ए क्यू वन में आपका क्या है, अ, यह पूछा गया है, पहला, पहला क्वेश्चन क्या कह रहा है आपका बताइए, अ, choose the correct alternative mentioned by the brackets. तो इसमें क्या है, स्पीजेंटोकॉर्पर जो है वो किस टाइप का आपका वो है, क्या कहते हैं, फंगाई है, अ, किस में आता है आपका, जाइगोमाइकोटा में आता है या फिर एस्कोमाइकोटा में आता है, मतलब, मतलब किसमें एब्सेंट होता है, हाँ ये तो पढ़ा ही नहीं मैंने पूरा, एब्सेंट होता है तो ये जाइगोमाइकोटा में एब्सेंट होता है, एस्कोमाइकोटा में प्रेजेंट होता है, याद करिएगा। देन उसके बाद क्या है, fungi that can visualised by microscopic examination of the cell tissue colonised by the, uh, them are, तो ये क्या कहलाते हैं, माउंट्स कहलाते हैं, काइट्राइट्स कहलाते हैं, याद है आपको, काइट्राइट्स कहलाते हैं, ठीक है। क्या करते हैं जब हम फंगई को माइक्रो ऑर्गेनिज्म के मतलब, अ, वो क्या है, माइक्रोस्कोपिक एग्जामिनेशन के ही थ्रू वो विजुलाइज हो पाता है, उसके सेल्स वगैरह हम टिश्यू वगैरह कॉलोनाइज देख पाते हैं, वो किसमें देख पाते हैं, काइट्राइट्स में देख पाते हैं। डोलीपोर की बात करें, डोलीपोर सेप्टम जो है आपका is observed in mycelia, uh, of the fungi आप बिलोंग टू एस्कोमाइकोटा या बेसिडियोमाइकोटा, हाँ? तो ये आपका होगा बेसिडियोमाइकोटा में आपका डोलीपोर सेप्टम होता है। देन उसके बाद हम बात करें सेकेंडरी माइसीलिया की, तो सेकेंडरी माइसीलिया जो है आपका किसमें होगा, इन बाइसिडियोमाइकोटा आर मोनोकैरियोटिक या dikaryotic. Secondary mycelia in Basidiomycota are क्या होगा, मोनोकैरियोटिक या डाइकैरियोटिक, सिंपली ये डाइकैरियोटिक हुआ, ठीक है। <clears throat> टू न्यूक्लियस, अ, माइसीलियम में प्रेजेंट हो गए, ठीक है। देन उसके बाद देखिए क्या है, यहाँ पे फिल इन द ब्लैंक्स है, यहाँ पे अप्रोप्रिएट वर्ड्स को फिल करना है। Saccharomyces belong to the division, Saccharomyces यानी आपका जो ईस्ट है वो किसको बिलोंग करता है, तो एस्कोमाइकोटा से बिलोंग करता है, एस्कोमाइकोटा से।
बिलोंग करता है। Then asexual reproductive spores in Zygomycota are called, क्या कहलाता है बताइए? ये एप्लानोस्पोर कहलाता है। असेक्सुअली रिप्रोडक्टिव स्पोर्स जाइगोमाइकोटा, है ना, वो क्या कहलाता है आपका? अप्लानोस्पोर होता है वो, अप्लानोस्पोर, ठीक है, नॉन मोटाइल होता है ये। एंड देन उसके बाद देखिए क्या है आपका, dash is the only division of true fungi that exhibit mobility, mobility या मोटिलिटी, हाँ मोटिलिटी है ये। तो ये कौन सा होगा बताइए, कौन सा डिवीजन होगा सिर्फ और सिर्फ ट्रू फंगाई एग्जिबिट मतलब मोटिलिटी मतलब एग्जिबिट करता है? तो सिंपली ये होगा आपका शायद, हाँ, काइट्रिडियो माइकोटा होगा। क्या होगा? काइट्रिडो माइकोटा, काइट्रिडियो माइकोटा। देन उसके बाद देखिए क्या है, cell wall of fungi are made up of chitin and बताइए ग्लूकन। बहुत इजी है। Storage is the food of glycogen, अरे बहुत इजी है तो इस टाइप का पेपर में आ जाए ना तो मजा आ जाएगा, ठीक है, खैर छोड़िए। देन उसके बाद देखिए क्या है आपका, आपका टॉपिक है नेक्स्ट इकोलॉजी एंड सिग्निफिकेंस, जो कि हम नेक्स्ट वीडियो में कवर करेंगे। आई होप सो आप सभी को ये वीडियो अच्छा लगा होगा। थोड़ा सा मुझे प्रॉब्लम हुआ क्योंकि यहाँ पे शायद किसी ने मिर्ची विर्ची जला दी और मुझे खांसी से उठने लगा, ठीक है, तो उसके लिए मैं माफ़ी चाहता हूँ। देन आपको अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा एंड क्या है चैनल को सब्सक्राइब कर दिए, बेल आइकन बटन को प्रेस कर दिए। जो आपको क्वेरी करना है, पूछना है, आप मुझे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। एंड इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए, एग्जाम का टाइम है, सबकी हेल्प करिए, है ना, सबका भला करिएगा तो देन आपका भी बहुत भला ही होगा, है ना। अच्छे नंबर लाने हैं तो अच्छे से सबकी हेल्प करिए, ठीक है। मिलते हैं इसी वीडियो के नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।